Team India के Off Spinner Ravichandran Ashwin समय समय पर कई बड़े खुलासे करते रहते हैं। अब उन्होंने एक बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने कहा है कि साल 2018 में उनका मन हुआ था कि वो cricket से retirement ले लें। इस बारे में वो बहुत सीरियसली सोचने लगे थे क्योंकि इंग्लैंड सीरीज के बाद उनको टीम में वापस नहीं बुलाया गया था। अश्विन ने कहा कि तीन साल पहले एक ऐसा दौर भी आया था जब वो सिर्फ एक ओवर करके ही थकान महसूस करने लगे थे। इस अनुभवी Off Spinner ने यह भी बताया कि कैसे उन्हें एक ही लाइन लेंथ पर गेंदबाजी करने के लिए अपनी तकनीक को बदलना पड़ा। अश्विन ने कहा 2018 और 2020 के बीच उन्हें इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए cricket छोड़ने का मन बना लिया था। उन्होंने कहा कि सच तो ये है कि बहुत कोशिशों के बावजूद वो सफल नहीं हो पा रहे थे। उन्होंने कहा कि जब घुटने का दर्द तेज़ होता तो अगली गेंद पर वो तब कम कूदते थे और जब वो कम कूदते थे तो स्पष्ट रूप से गेंद फेंकने की ताकत के लिए पीठ और कंधों पर निर्भर होना पड़ता था। इसलिए गेंद पर वो अतिरिक्त साइड ऑन होकर अपने कूलों का इस्तेमाल करने की कोशिश करते थे। जब तक वो छह गेंद फेंकते थे तो ऐसा महसूस करते थे कि उन्हें एक ब्रेक की ज़रूरत है। अश्विन ने retirement को लेकर कहा कि उन्हें कई कारणों से retirement के बारे में सोचा। उन्हें लगा कि लोग उनकी इंजरी को लेकर सेंसिटिव नहीं हैं। उन्हें यह भी महसूस हुआ कि बहुत सारे खिलाड़ियों को सपोर्ट किया जाता है, आखिर उन्हें सपोर्ट क्यों नहीं किया जाता, जबकि उनका प्रदर्शन भी अच्छा रहा था और उन्हें टीम के लिए बहुत सारे मैच जीते हैं। उन्हें उन्होंने कहा कि आम तौर पर वो मदद की उम्मीद नहीं करते, लेकिन उन दिनों कुछ अजीब महसूस होने लगा था। ऐसा भी लगता था कि लोगों को उनके प्रति सहानुभूति क्यों नहीं है। बहरहाल अश्विन अब साउथ अफ्रीका के खिलाफ बॉक्सिंग डे टेस्ट की तैयारियों में जुटे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।